नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है वो एचपीयू ने पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। तो आपकी कौन सी डेट शीट रहेगी, क्या डेट शीट रहेगी, आपके एग्जाम कब होंगे, रेगुलर प्राइवेट और इकाडुअल का जो HPU PG first semester है उनके, तो उनके रिगार्डिंग अपडेट आया हुआ है, तो उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ एचपीयू ने जो है वो आज कुछ एक जो है वो special chance re evaluation reappear वालों के जो है वो रिजल्ट जारी करे हुए हैं, तो उनके बारे में जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें HPU PG 1st semester के एग्जामिनेशन की, तो जो पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन शेड्यूल है उसका नोटिफिकेशन यहाँ पे एचपीयू ने जारी कर दिया है। तो जो भी पीजी फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम है वो यहाँ पे मार्च में आयोजित जो है वो किए जाएंगे। तो अभी जो भी न्यू स्टूडेंट है पीजी फर्स्ट सेमेस्टर के, चाहे वो रेगुलर हो, चाहे वो इकाडुअल के स्टूडेंट हो, चाहे वो यहाँ पे प्राइवेट स्टूडेंट हो, उनके एग्जाम जो है वो मार्च 2023 में ही होंगे और उनकी जो डेट शीट है वो अभी जारी होगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि date sheet for the same will be issued in due course of time. तो अभी जो है वो इन सभी कोर्सेज की जो न्यू कोर्सेज हैं उनकी डेट शीट जो है वो अभी जारी होनी है, यानी कि जो अभी जितनी भी डेट शीट आई हुई है वो ओल्ड स्टूडेंट्स की ही है और जो नए स्टूडेंट हैं सेशन बाईस तेईस के उनकी डेट शीट जो है वो अभी जारी होगी। तो यहाँ पे जो MSc zoology, MBA rural and development, M MA translation, PGTA first semester के स्टूडेंट हैं उनकी जो डेट शीट अभी आई हुई है वो एज it is ही रहेगी और इन सभी कोर्सेज को छोड़ के बाकी के जितने भी पीजी कोर्सेज के हैं फर्स्ट सेमेस्टर के यहाँ पे डिग्री और डिप्लोमा, उनकी डेट शीट जो है वो अभी नहीं आनी है। तो MSc zoology, MBA rural and development, MA translation और पीजीडीसीए, इन चारों की जो है date sheet as it is ही रहेगी, बाकी की डेट शीट जो है वो नहीं जारी होगी। तो जो भी पीजी फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उन्होंने टेंशन नहीं लेनी है। जैसे वो बोल रहे थे कि वहाँ पे उनकी डेट शीट आ गई है लेकिन एडमिट कार्ड नहीं आ रहे हैं, तो अब जो है वो डेट शीट जो आई हुई है वो ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए ही रहेगी। आपकी जो डेट शीट है वो अभी जारी होनी है और आपके एडमिट कार्ड भी जो है वो इस वीक में यहाँ पे जारी हो जाएंगे और जो भी आपके एग्ज़ाम है वो यहाँ पे मार्च में आयोजित जो है वो किए जाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे एचपीयू ने जो है वो कुछ एक डेट शीट्स भी जारी करी हुई हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो एमएससी जियोलॉजी है फर्स्ट सेमेस्टर उसकी डेट शीट यहाँ पे जारी हो गई है। एमए पॉपुलेशन स्टडी की जो डेट शीट है वो भी यहाँ पे जारी हो गई है। साथ में ही जो है वो आपका एमबीबीएस सेकंड यहाँ पे जो प्रोफेशनल सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन है उनकी डेट शीट भी जो है, है वो यहाँ पे जारी हो गई है। इसी के साथ एमबीबीएस थर्ड प्रोफेशनल की जो डेट शीट है वो भी यहाँ पे जारी हो गई है। नेक्स्ट अब अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे एचपीयू ने जो है वो आज कुछ एक रिजल्ट्स भी जो है वो जारी करे हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि जो बीए थर्ड ईयर इम्प्रूवमेंट के लिए जिन्होंने यहाँ पे एग्ज़ाम दिए थे अपनी डिवीज़न को इम्प्रूव करने का और उनके एग्ज़ाम सितंबर 2022 में हुए थे, उनका रिजल्ट जो है वो जारी हो गया है। इसी के साथ BA third year improvement of divisional का जो स्पेशल चांस मिला हुआ था स्टूडेंट्स को, उनके रिजल्ट भी जो है वो यहाँ पे आ गए हैं। इसी के साथ बीए थर्ड ईयर यहाँ पे जिनको भी अपनी डिग्री कंप्लीट करने का यहाँ पे चांस मिला था और उनके एग्ज़ाम सितंबर 2022 में हुए थे, उनके रिजल्ट भी यहाँ पे आ चुके हैं। इसी के साथ जो बीए थर्ड ईयर के थे जिनको यहाँ पे स्पेशल चांस मिला हुआ था अपनी डिग्री इंप्रूव करने का मैनुअल, तो उनके रिजल्ट भी यहाँ पे जो है वो आ गए हैं। इसी के साथ शास्त्री इंप्रूवमेंट का रिजल्ट जो है वो भी आ गया है। इसी के साथ शास्त्री सेकंड ईयर इंप्रूवमेंट का रिजल्ट वो भी जारी हो गया है और शास्त्री फर्स्ट ईयर का इंप्रूवमेंट का रिजल्ट जो है वो भी जारी हो गया है। तो जो भी Shastri first second and third year का जो इंप्रूवमेंट के रिजल्ट थे वो जारी हो गए हैं। इसी के साथ यहाँ पे बीएससी इन आपका जो एमएलटी है सेकंड ईयर उसका रिजल्ट भी जारी हो गया है और बीएससी एमएलटी थर्ड ईयर उनका भी रिजल्ट जो है वो जारी हो गया है। तो ये कुछ एक रिजल्ट जो है वो आज HPU ने जारी करे हैं और बाकी के जो भी री इवैल्यूएशन या री अपेयर का किसी का रिजल्ट जारी हुआ है फर्स्ट यहाँ पे ईयर का, उनके रिजल्ट यहाँ पे आ नहीं रहे थे कुछ एक स्टूडेंट्स के, अगर हुआ है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। बाकी सेकंड और थर्ड ईयर के जो रिजल्ट है वो भी अभी इस वीक में जारी हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।